नमस्कार। आज हम बात करने वाले हैं जिस विषय पर उसका शीर्षक है समूह अधिगम का कक्षा कक्ष में प्रबंधन। शिक्षक साथियों, हम सब अपनी कक्षाओं में समूह अधिगम प्रविधियों का प्रयोग करते रहे हैं। वैसे देखा जाए तो सामान्यतः कक्षा एक समूह ही होती है। अधिकांश शिक्षक सामूहिक शिक्षण विधियों का ही प्रयोग करते हैं, क्योंकि समूह में विद्यार्थी न केवल शिक्षक से सीखते हैं, वरन अपने संगी साथियों से भी सीखते हैं। शिक्षक होने के नाते हमें यह भी पता है कि प्रत्येक समूह का अपना एक विशिष्ट व्यवहार और अधिगम स्वरूप होता है। पर जब हम समूह अधिगम प्रविधियों की बात करते हैं तो वे सामूहिक कक्षा कक्ष शिक्षण से कुछ भिन्न होती हैं, क्योंकि उनके एक विशिष्ट उद्देश्य होते हैं। उसके लिए हम छोटे समूह बनाते हैं, उन समूहों में हम विशिष्ट प्रकार के क्रियाकलापों का आयोजन करते हैं और उन शिक्षण उद्देश्यों की प्राप्ति का प्रयास करते हैं जिन शिक्षण उद्देश्यों का निर्धारण हमने उन क्रियाकलापों के माध्यम से किया है। प्रश्न ये उठता है कि आखिर हम समूह अधिगम प्रणालियों का प्रयोग क्यों करें? आप सब जानते हैं कि मानव स्वभाव से सामाजिक होता है। सामाजिकता के सभी लक्षण मानवीय सभ्यता का अंग हैं। समाज विज्ञानी भी कहते हैं कि human is a social animal, मनुष्य एक सामाजिक पशु है, अर्थात पशुता और मनुष्यता में जो भिन्नता है वो सामाजिकता है। और सामाजिकता क्या है? सामाजिकता सामाजिक संबंधों का एक जाल है। सामाजिक संबंधों के जाल से मेरा तात्पर्य है कि भिन्न प्रकार के समाज में जो लोग रहते हैं वे एक दूसरे की आवश्यकताओं का पूर्ति करते हैं, वे एक दूसरे की भावनाओं का ध्यान रखते हैं, वे एक दूसरे की रुचियों, एक दूसरे की मान्यताओं, एक दूसरे की परंपराओं का सम्मान करते हैं, एक दूसरे से सीखते हैं और सीख कर आगे बढ़ते हैं। और ज्ञान, ज्ञान भी तो एक दूसरे से बांट कर आगे बढ़ा जाता है। व्यये कृते वर्धते एव नित्यम, अर्थात जो जितना बांटा जाए, जितना व्यय किया जाए, उतना बढ़े, वही तो ज्ञान है। तो वो बांटेंगे किसके साथ? समाज के अपने साथियों के साथ। इसलिए ज्ञान की वृद्धि के लिए, विद्या के अर्जन के लिए, सामाजिकता के विकास के लिए समूह अधिगम जैसी प्रणालियों की बहुत आवश्यकता है। साथ ही समूह अधिगम क्रियाकलाप आयोजित करने से कक्षा में सामाजिक वातावरण का निर्माण होता है। ऐसा वातावरण जहां बच्चे एक दूसरे के साथ, एक दूसरे के सहयोग से एक दूसरे की मदद करते हुए आगे बढ़ते हैं और इसके साथ साथ सामाजिक कौशलों का विकास भी समूह अधिगम के द्वारा किया जा सकता है। बहुत सारे सामाजिक कौशल जैसे एक दूसरे की बात स्वीकार करना अर्थात स्वीकार्यता, सामंजस्य, सहयोग, सम्मान, सामाजिक परंपराओं, मान्यताओं का ध्यान रखना, समाज के प्रति अपने कर्तव्यों का ध्यान रखना, दूसरों का आदर करना, दूसरों के विचारों का आदर करना, ये सारी चीज़ें समूह अध्ययन के, अधिगम के माध्यम से हम अपने बच्चों को सिखा सकते हैं। इसका एक और लाभ है, यदि किसी विद्यालय में कम संसाधन उपलब्ध हैं तो उन सीमित संसाधनों का प्रयोग करने में व्यक्तिगत अधिगम की बजाय सामूहिक अधिगम प्रणालियाँ अधिक लाभदायक होती हैं। जैसे मान लीजिए आपके विद्यालय में दस कंप्यूटर हैं और आपकी कक्षा में तीस विद्यार्थी हैं। यदि आप व्यक्तिगत प्रणाली का प्रयोग करेंगे तो आपको हर बच्चे के लिए एक कंप्यूटर देना होगा किसी क्रियाकलाप को कराने के लिए, तो शायद या तो सारे बच्चे एक साथ उस क्रियाकलाप को कर नहीं पाएँगे या आपको कक्षा कक्ष में भिन्न प्रकार की व्यवस्था करनी पड़ेगी। परंतु यदि आप तीन बच्चों को एक कंप्यूटर पर बिठाकर उन्हें कोई सामूहिक क्रियाकलाप दे दें तो आप तीस के तीस बच्चों को दस कंप्यूटरों के माध्यम से सिखा सकते हैं। अर्थात एक ही समय पर बहुत सारे बच्चे सीमित संसाधनों का प्रयोग कर सकते हैं। साथ ही सामूहिक क्रियाकलाप के माध्यम से समूह अधिगम में बच्चे ज्ञान, कौशल, विचार, अनुभव इनका आपसी आदान प्रदान करते हैं। एक और लाभ होता है, समूह अधिगम में त्रुटियों की तत्काल पहचान हो जाती है, जिससे उनका संधान और समाधान संभव होता है। क्योंकि जब आप अकेले सीखते हैं, जब बच्चे अकेले सीखते हैं, तो कई बार उन्हें अपनी त्रुटियों की पहचान नहीं होती। उनकी त्रुटियों की पहचान फिर तभी होती है जब वे शिक्षक के सम्मुख जाते हैं या कोई और ज्ञानी जन उनके परिवार का बड़ा, उनका साथी उनके सम्मुख हो। पर जब वे समूह में सीखते हैं तो समूह के सदस्य ही उनको उनकी कमियों की ओर इंगित कर देते हैं, जिससे त्रुटियों की तत्काल पहचान हो जाती है और उनके समाधान भी मिल जाते हैं। समूह में कार्य करने से सामाजिक और सहभागिता के उत्तरदायित्व के साथ साथ व्यक्तिगत उत्तरदायित्व की अनुभूति भी होती है, क्योंकि जब एक समूह में बच्चे सीखते हैं तो सामूहिक लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए वे न केवल एक समूह के रूप में प्रयास करते हैं, वरन वैयक्तिक रूप से भी प्रयास करते हैं। और जब वे वैयक्तिक रूप से प्रयास करते हैं तो उनको जो जिम्मेदारी दी गई है उसको पूरा करने का उत्तरदायित्व उनका होता है। एक और लाभ होता है, समूह अधिगम से बच्चों में वैकल्पिक विचारों और समाधानों के सृजन के अवसर मिलते हैं। जब बच्चे अकेले चिंतन करते हैं, अकेले अध्ययन करते हैं, तब वे केवल उन्हीं विचारों और समाधानों को खोज सकते हैं जो उनके मस्तिष्क में आते हैं। पर जब वे समूह में उसी क्रियाकलाप को करते हैं तो समूह के अन्य सदस्यों से जो उनके विचार विमर्श होता है, जो विचारों का आदान प्रदान होता है, उससे कई बार बच्चों के मस्तिष्क में वैकल्पिक विचार जन्म लेते हैं और वे एक ही समस्या के कई सारे वैकल्पिक समाधान उपलब्ध करा देते हैं। पर एक अध्यापक के रूप में आपको ये ध्यान रखना चाहिए कि एक शिक्षक के सामने कुछ समस्याएँ आती हैं जब वे सामूहिक क्रियाकलापों का प्रबंधन करते हैं। जैसे कई बार कक्षा में बच्चों में पर्याप्त तालमेल का अभाव होता है।
उनके बीच आपसी विचार उनके नहीं मिलते, या जो समूह आपने बनाया है उस समूह में यदि आपने ऐसे बच्चे रख दिए हैं जिनके बीच तालमेल नहीं है, जिनके बीच सामंजस्य नहीं है, जो एक दूसरे का सहयोग करना नहीं चाहते, तो फिर आप सामूहिक क्रियाकलापों को प्रभावी ढंग से नहीं करा पाते। साथ ही कई बार जब आप समूह बनाते हैं और वे विषम प्रकार के समूह हैं तो कुछ ऐसे बच्चे होते हैं जो सारे क्रियाकलापों में आगे आगे रहते हैं और कुछ ऐसे बच्चे होते हैं जो समूह में सबसे पीछे रहते हैं, उनकी बराबर भागीदारी सुनिश्चित नहीं हो पाती। ये एक बड़ी चुनौती है। यदि आप भिन्न प्रकार के बच्चों वाले समूह बनाते हैं तो कई बार बच्चों के पारंपरिक, पारिवेशिक, पारिवारिक या उनके जो भी अनुभव हैं उनके आधार पर उनके व्यक्तिगत विचारों में भिन्नता होती है। और यदि आप किसी ऐसे बिंदु पर विचार विमर्श या क्रियाकलाप करा रहे हैं जहां व्यक्तिगत विचारों में भिन्नता क्रियाकलाप के पूर्ण होने में एक रुकावट का काम करे, तो फिर व्यक्तिगत विचारों का सर्वथा भिन्न होना अपने आप में एक समस्या हो जाती है। कई बार जो इसकी एक बड़ी अच्छी बात है सामूहिक क्रियाकलाप की कि आपको तात्कालिक मूल्यांकन हो जाता है, लेकिन वह तात्कालिक मूल्यांकन कई बार अपरिपक्व होता है, उसमें परिपक्वता का अभाव होता है। ऐसे में सामूहिक अधिगम में शिक्षक की भूमिका बहुत महत्वपूर्ण हो जाती है। शिक्षक की भूमिका क्यों महत्वपूर्ण हो जाती है? क्योंकि एक शिक्षक को ही समूहों का निर्माण करना है, एक शिक्षक को ही समूहों में कार्य विभाजन करना है, एक शिक्षक को ही साधन उपलब्ध कराने हैं, एक शिक्षक को ही कक्षा में संप्रेषण सुनिश्चित करना है और अधिगम परिणामों का समेकन और संचयन करना है। हम बात शुरू करते हैं समूहों के निर्माण से। एक शिक्षक के रूप में आपको यदि सामूहिक क्रियाकलापों का आयोजन प्रबंधन अपनी कक्षा में करना है तो आपको कई प्रकार के समूहों का निर्माण करना पड़ता है, या यूं कहें कि समूहों के निर्माण के कई आधार हैं जिनका प्रयोग आप करते हैं या कर सकते हैं। पहला आधार है विद्यार्थियों की योग्यता, दूसरा आधार है विद्यार्थियों की रुचि, तीसरा आधार है विद्यार्थियों की इच्छा, और चौथे हम इन सबको भूलकर कुछ मिश्रित समूह बनाते हैं। इन सब पर हम थोड़ा विस्तार से बात करते हैं। जब आप योग्यता के आधार पर समूहों का निर्माण करते हैं अपनी कक्षा में, तो इसको कई जगहों पर समरूप समूहीकरण भी कहा जाता है। समरूप का मतलब योग्यता के आधार पर समरूपता। ऐसा करने के लिए आपको प्रत्येक बच्चे की व्यक्तिगत योग्यता की जानकारी होनी चाहिए और तब आप सामान्य योग्यता वाले बच्चों को एक समूह में।